गुड मॉर्निंग चिल्ड्रंस आज हम करेंगे class 3 की वर्कशीट नंबर 99 डेट है 3 नवंबर 2020 सब्जेक्ट मैथ्स और हमारा टॉपिक है split numbers into hundred tens and ones worksheet start करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और हाँ बेल आइकन ज़रूर दबा देना जिससे जब भी मेरी न्यू वीडियो आए तो सबसे पहले वो आपके पास ही पहुँचे। तो आज हम खेलेंगे दुकान दुकान का गेम। दुकानदार दुकानदार खेलना रश्मि और उसके भाई रोहित को बहुत पसंद है। खेल में कभी रश्मि दुकानदार बनती है तो कभी रोहित। आज के खेल में रश्मि दुकानदार और रोहित ग्राहक बना है। उन्होंने सौ, दस और एक के नोट पुराने कागजों से बनाए। रोहित रश्मि की दुकान पर नीचे लिखा हुआ सामान खरीदने गया और उसने सौ, दस और एक के नोटों से सामान खरीदा। आप जरा रोहित की पैसे देने में मदद करेंगे, लेकिन ध्यान रहे, आपको पैसे देते समय कम से कम नोटों का इस्तेमाल करना है। तो रोहित के पास कितने नोट हैं? सिर्फ़ तीन, सौ का, दस का और एक का नोट, और उसे कम से कम नोटों का इस्तेमाल करना है। तो चलिए उसकी हेल्प करते हैं। सामान, कीमत और कितने नोट देने होंगे। तो यहाँ सामान वाले बॉक्स में यहाँ सारे सामान लिखे हैं, जो जो खरीदना है उसे। यहाँ कीमत, उन उनकी कीमत है और कितने नोट देने होंगे उन्हें खरीदने के लिए हमें कितने कितने के नोट देने होंगे। पहला सामान जो रोहित को खरीदना है वो है बॉल। बॉल कितने रुपए की है? कितनी कीमत है बॉल की? छत्तीस रुपए, यानी थर्टी सिक्स रुपीज। तो कितने नोट देने होंगे? तो थर्टी को पूरा करने के लिए हमने दस दस के तीन नोट दे दिए, टेन प्लस टेन ट्वेंटी, फिर एक और टेन प्लस करेंगे तो थर्टी। अब बचा सिक्स। सिक्स को पूरा करने के लिए हम एक का सिक्का दे देंगे छह बार, तो छह एक के सिक्के और तीन दस के नोट, ये हो गया छत्तीस यानी थर्टी सिक्स रुपीस। दूसरा सामान है चरखी। चरखी की कीमत है पंद्रह रुपये, फिफ्टीन रुपीस। इसके लिए कितने नोट देने होंगे? तो चरखी खरीदने के लिए पंद्रह यानी दस का एक नोट और बाकी बचे पाँच, तो पाँच के लिए हम पाँच एक के सिक्के देंगे। तो इस तरीके से कितने रुपए बने? पंद्रह रुपए, दस का एक नोट और एक एक के पाँच सिक्के। अगला सामान उसे खरीदना है पेंसिल बॉक्स। पेंसिल बॉक्स की कीमत कितनी है? अड़तालीस रुपए यानी फोर्टी एट रुपीज। इसके लिए कितने नोट देने होंगे? तो अड़तालीस को पूरा करने के लिए हम दस दस के चार नोट दे देते हैं, इससे हमारा बन जाएगा चालीस यानी फोर्टी रुपीज।
फोर्टी के बाद एट और बचेगा, एट को पूरा करने के लिए हम आठ एक के सिक्के दे देंगे। तो इस तरीके से बन जाएगा अड़तालीस यानी फोर्टी एट रुपीज़। क्योंकि जब हम फोर्टी एट को तोड़ेंगे तो फोर्टी प्लस एट, चालीस प्लस आठ, तो इस तरीके से फोर्टी एट हो जाते हैं। तो चालीस को पूरा करने के लिए हम दस दस के चार नोट और आठ को पूरा करने के लिए एक एक के आठ सिक्के। अब उसे खरीदना है बल्ला। बल्ला यानी बैट होता है, तो उसकी कीमत है साठ रुपये यानी सिक्सटी रुपीज़। तो इसके लिए कितने नोट देने होंगे? साठ। तो बहुत ईजी है, दस दस के अगर हम छः नोट दे दें तो कितने हो जाएंगे? साठ। Ten plus ten plus ten plus ten plus ten plus ten, यानी दस को सिक्स बार अगर हम प्लस करें तो सिक्सटी रुपीज़, साठ रुपये बनते हैं। तो बल्ला के लिए उसे साठ रुपये चाहिए, तो साठ रुपये के लिए हम यूज़ करेंगे दस दस के छः नोट। अब वो रेलगाड़ी खरीदना चाहता है। रेलगाड़ी की कीमत कितनी है? एक सौ पच्चीस रुपये यानी one hundred twenty five rupees. One hundred twenty five rupees. तो जब हम इसको तोड़ेंगे तो सौ, बीस और पाँच, हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। तो इसको जब हम तोड़ेंगे एक सौ पच्चीस को तो क्या आएगा? सौ और बीस और पाँच, इन तीनों को मिलाकर बनता है एक सौ पच्चीस। तो अब हम सौ का नोट लेंगे, सौ के नोट के साथ बीस का नोट बनाने के लिए दस दस के दो नोट और बाकी पाँच बचा, पाँच के लिए हम पाँच सिक्के लेंगे एक एक के, ठीक है। तो इस तरीके से एक सौ पच्चीस बन जाएगा, ठीक है। सौ, दस, दस के दो नोट और पाँच सिक्के एक एक के। अंडरस्टैंड? तो हमने रोहित की मदद करी और दुकान दुकान खेला। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है, आप भी पुराने कागजों से सौ, दस और एक रुपए के नोट बनाइए। आज के दिन आपके घर में जो भी सामान खरीदा जाएगा उसकी कीमत अपने कागज के नोटों से नीचे दिखाएं। तो आज के दिन आपके घर में जो जो भी सामान आएगा उन सामान का आपको नाम लिखना है, उनकी कीमत लिखनी है और कितने नोट देने होंगे ये भी लिखना है। तो ये आप खुद से करेंगे। जैसे आपके घर में सब्जी खरीदी, दूध खरीदा, तेल खरीदा और चीनी खरीदी, ठीक है। अब हम इनकी कीमत लिखते हैं। सब्जी की कीमत चालीस रुपये यानी फोर्टी रुपीज़, दूध की कीमत सौ यानी हंड्रेड रुपीज़, तेल की कीमत दो सौ रुपये और चीनी की कीमत हो गई पचास रुपये, ठीक है। अब कितने नोट देने होंगे? तो चालीस रुपये बनाने के लिए यानी फोर्टी रुपीज़ बनाने के लिए कितने नोट देने होंगे? तो उसके लिए हमें दस दस के चार नोट देने होंगे। दूध सौ रुपये का है और हमारे पास सौ रुपये के नोट भी है तो हम डायरेक्ट सौ का ही नोट दे देते हैं। तेल, तेल है हमारा दो सौ रुपये का। दो सौ रुपये के लिए हमें सौ सौ के दो नोट देने होंगे तो हमारे दो सौ रुपये हो जाएंगे। और चीनी है पचास रुपये की, तो दस के हम पाँच नोट दे देते हैं तो इस तरीके से आपके घर में आज जो जो भी सामान खरीदा गया है उनके नाम लिखेंगे, उसकी कीमत लिखेंगे और उसके लिए कितने नोट देने होंगे वो लिखेंगे। तो ये थी आज की वर्कशीट नंबर 99। I hope आपको अच्छी तरीके से समझ आई होगी। वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और जो भी डाउट हो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं कल अपनी नेक्स्ट वर्कशीट के साथ। Thanks for watching.